प्रभाकर गुपता दोस्तों जो हम GST के रटन फाइल करते हैं तो उसमें गुछ वरडिन्स आती हैं विसे रिलिटेड वी डू बी बी टू सी एल बी टू ची एस आज हम इस वीडियो में इन सभी के बारे में जानेंगे कि यह क्या invoices होती है यह कब applicable होती है कब यह issue की जाती है और में क्या difference है उसे पहले हम अपसे request करेंगे कि आप माई चैनल को like, share और subscribe किजी सबसे पहले हम question देखते हैं question है what is B2B, B2CL, B2CS invoices at the time of filing GST return and on what basis should one classify them यह B2B, B2CL, B2CS invoices क्या होती है और ने कैसे classify किया था है तो दोस्तों अब हम समझते हैं कि यह क्या होती है invoices B2B, B2CL and B2CS सबसे पहले हम बात करते हैं B2B की B2B यदि हम इसकी full form का बात करें तो इसका full form होता है business to business B2B means business to business transaction यानि कि जब आप supply करते हैं business to business मतलब business का मतलब होता है यहाँ परकर हम सिंपल भाहता है कि registered person if you are a registered person आप registered person है और आप जो supply कर रहे हैं जो sale कर रहे हैं उस customer को कर रहे हैं जो की already registered है जी एश्टी के अंदर तो यह जो supply होती है registered person to registered person जो supply होती है तो बी-टू-बी यानि business to business supply होता है यह एजुमगर्गी दलते हैं कि जो सामने वाला जो registered person है तो ultimately वो भी business कर रहा है इसलिए उसने जी एश्टी का registration लिए आए आप अपने घर के लिए कोई सामाल खरिदने जाते हैं तो आप जी एश्टी का registration क्यों लेंगे आपको उसका क्या benefit है जब आप sale ही नहीं कर रहे हैं तो इसलिए अगर supply registered person to registered person होती है अगर आप registered है और सामने वाला भी registered है तो वो supply B2B supply कहलाती है condition ही है कि सामने वाला परसर जिसको आप माल बेच रहे हो वो registered होना चाहिए अब हम बात करते हैं B2C L की B2C L का मतलब है business to consumer large जी हाँ यहाँ यहाँ पर L का मतलब है large B2C मतलब business से आपने consumer को transaction की लेकिन वो large transaction है large transaction क्या होती है अब हम को डिसकस करते हैं तो B2C L means business to customer यह consumer transaction where supply is interested and invoice value is more than 2.5 L means जब आप किसी consumer को supply करते हैं consumer means जो unregistered है जो GST के इंदर registered नहीं है यदि वो registered होगी है तो वो B2B में आ जाएगा लेकिन यदि वो registered नहीं है तो वो B2C के लाएगा यानि कि business to customer हो सकता है कि आपने जो supply कि किसी दुखानदार को कि लेकिन जो दुखानदार है वो GST में registered नहीं है आप यह कह सकते हैं तो वो भी तो business कर रहा है जो GST में रजिस्टर नहीं हो बिजनस नहीं कर रहा है तो बी-टू-सी-ल का मतलब यह होगा कि तो वो supply B2C के लाती है लेकि L का मतलब होगा है लार्ज लार्ज मींस कि वो पहली बात वो इंटर स्टेट स्प्लाई हो और उसकी वैल्यू धाई लाख रुपे से कम है तो वो B2C यह लगा दिया B2CS B2CS का मतलब हो गया कि जैसे B2C आपको पहली बताया कि बिजनस तू कर्श्टमर और इस का मतलब होगा है स्मॉल कि जो इसमॉल ट्राजेक्शन इसमॉल ट्राजेक्शन का मतलब है GST के अंदर धाई लाख रुपे से कम की वैल्यू तो B2CS मींस बिजनस टू कन्यूमर टांजेक्शन वियर सप्लाई इज इंट्रेस्टेट और इन्वाइस वैल्यू इज नौट मोर देन 2.5 लैक मींस आपकी इन्वाइस की वैल्यू धाई लाख रुपे से कम है तो वो B2CS में काउंट होगी अब आपको यहां पर इन्वाइस एक इन्वाइस की बात हो रही है ऐसा नहीं है कि आप यह कहें कि जी बीटू मैंने एक सप्लायर को एक पार्टी को मैंने चार इन्वाइस इशू की जिनकी कीमत अगर सपोच एक एक लाख रुपे टोडल चार लाख तो B2C S में आएगा दोस्तों उम्मिद करता हूँ कि अब आपको क्लिर हो गया होगा कि B2B क्या है B2CL क्या है और B2C S क्या है अब आप जब GST कर आऄं में फाइल कराएं तो अपने इन्वाइस को देखनें कि वो B2B में कवर होंगी या B2CL में होंगी या B2CS में होंगी आपके जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करना बिलकुल न भूलिएगा और हाँ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सबस्क्राइब कीजिए धन्यवाद